हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मज़े में होंगे और पॉजिटिव फील कर रहे होंगे। आपको हमेशा पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव थॉट आपकी लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करता है, राइट। और आज के इस स्टडी में हम देखेंगे आपके लव लाइफ की करंट सिचुएशन, आपके पर्सन की current feelings आपके लिए, आपकी फीलिंग्स आपके पर्सन के लिए, ये इस वक्त आपसे क्या बात करना चाहते हैं, ठीक है। और नियर फ्यूचर आपके रिश्ते में क्या हो सकता है। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वक्त इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। लाइक करने से एनर्जीज एक्सचेंज हो जाती है, रीडिंग आपके साथ बहुत ज़्यादा रेजोनेट करती है, ठीक है। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो। एंजल्स, क्रिस्टल्स, ब्रेसलेट जो भी लेना है सेम नंबर पे कांटेक्ट करना है, ठीक है। दोनों चैनल पे एक ही नंबर है। गाइड करिए यूनिवर्स। मेरे व्यूअर्स की लव लाइफ में मेरे व्यूअर्स की लव लाइफ में करंट में क्या चल रहा है, मेरे व्यूअर्स की लव लाइफ में करंट में क्या चल रहा है, करंट सिचुएशन। यस, आपकी तरफ से आपके पर्सन का बहुत ज़्यादा एक्शन का इंतजार हो रहा है, ठीक है। आपका दिल बहुत करता है इस पर्सन से खुद होकर बात करने का, लेकिन आप एक्शन नहीं ले रहे हो। आपको लगता है कि ये पर्सन आपको सामने से ऑफर करे, सामने से बात करे, क्योंकि इस पर्सन ने खुद आपसे मूव ऑन किया था। ये पर्सन खुद आपको छोड़कर चले गए थे, किसी और की तरफ अट्रैक्ट हुए थे और करंट एनर्जीज में आपको इस पर्सन से सॉरी चाहिए। आप चाहते हो कि ये पर्सन महसूस करे इनकी गलती को कि इन्होंने आपसे मूव ऑन कर कर अच्छा नहीं किया है। ये पर्सन ज़िंदगी भर प्यार के लिए तरसेंगे अगर आपके पास लौटते नहीं हैं तो। और आप भी अगर इस पर्सन के बिना किसी और को सिलेक्ट करते हो और अगर आप भी इस पर्सन के अलावा किसी और को सिलेक्ट करते हो तो आप भी ज़िंदगी भर खुश नहीं रह पाओगे। ऐसी एनर्जी आपको महसूस होती है, आपको इस पर्सन की बहुत याद आ रही है और जो कि दिल से चाह रही हूँ कि ये पर्सन बस एक बार प्यार से आपको सॉरी भी बोल देना। इस पर्सन ने जो भी आपके साथ किया है आप भूल भाल के इस रिश्ते में जाने के लिए रेडी हो जाओगे, लेकिन फिर भी आपके पर्सन की तरफ से आपको एक्शन नहीं आता है। अगर आप सामने से एफर्ट्स लगाते भी हो, ये पर्सन आपको डायरेक्टली बता रहे कि इस पर्सन को आपके साथ रिश्ते में नहीं रहना है। आपको बहुत ज़्यादा पछतावा हो रहा है करंट में, आपने ऐसे पर्सन से प्यार किया है कि जो पर्सन ईजिली आपको छोड़ने के लिए रेडी हो चुका है। कुछ भी नहीं, अगर घर वालों ने नॉर्मल, अगर घर वालों ने आपको ठुकरा दिया तो इस पर्सन ने आपके लिए एफर्ट्स भी नहीं लगाए, उनको मतलब समझाने की कोशिश भी नहीं करी। ऊपर से ये पर्सन आप ही को रूड एनर्जीज देकर आपके रिश्ते से जा रहे हैं। आपका बहुत दिल दुखा है इस पर्सन ने, लेकिन फिर भी आपको इनका इंतज़ार है। आपको इस पर्सन से कमिटमेंट चाहिए, शादी करनी है और आपको जैसे कि अपनी गलती पे बहुत ज़्यादा पछतावा हो रहा है कि काश मैं इससे प्यार ही नहीं करती, काश ये पर्सन मेरी ज़िंदगी में आता ही नहीं, काश ये मुझे कभी दिखता ही नहीं। इस तरह से आप सोच रहे हो क्योंकि आपने इस पर्सन से सच्चा प्यार किया है। आपको जस्टिस की उम्मीद है आपके इस रिश्ते से। आपको इस बात पे यकीन है कि ये पर्सन पछताएगा तो ज़रूर फ्यूचर में जाके, क्योंकि इसको कहीं पे प्यार नहीं मिलेगा जैसा प्यार आपने किया है। अनकंडीशनल लव, ट्रू लव, आप इस पर्सन के लिए जा, आप इस पर्सन, आप इस पर्सन के लिए जान तक दे सकते हो। आप इतना प्यार करते हो इस पर्सन से, ऐसा प्यार करने वाला इनको कभी नहीं मिल सकता, ये आपको पता है। बस इतना है कि आपको डर लग रहा है कि आप, आप बस इतना है कि आपको डर लग रहा है इस पर्सन का आपको इस पर्सन का आखिर आपको कब तक इंतज़ार करना पड़ेगा आपको नहीं पता। ये लौट कर आएंगे ज़रूर, आपको ये भी फील होता है, लेकिन कब तक ये नहीं पता। ऐसी एनर्जीज करंट में चल रही है। ये पर्सन करंट में आपको लिटरली कह रहे हैं कि इनको आपके साथ रिश्ते में आना ही नहीं है, ठीक। इन्होंने मूव ऑन कर लिया है और आप भी मूव ऑन कर लीजिए। क्लियरली आपको ऐसा बता रहे हैं, जिससे कि आपको बहुत ही ज़्यादा नाराज़गी फील हो रही है, आप बहुत ज़्यादा सैड हो, ठीक है। आपने हर साइड से ट्राई, आपने हर साइड से ट्राई कर लिया इस पर्सन को मनाने का, लेकिन ये पर्सन जो कि रुकने के लिए रेडी नहीं है, ठीक है। आपके पर्सन कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि के हो सकते हैं। गाइड करिए यूनिवर्स। अगर ये सिचुएशन आपके रिश्ते में करंट में चल रही है, अगर ये सिचुएशन करंट में चल रही है आपके रिश्ते में, तो इस वक्त आपकी फीलिंग्स चेक करते हैं, इस वक्त आप क्या फील कर रहे हो आपके पर्सन के लिए, आपकी इस वक्त की फीलिंग्स क्या है। यस, मैंने जैसे बोला आपको इस पर्सन से बड़ा वाला कमिटमेंट का इंतज़ार है, आपको इस पर्सन से शादी करनी है, ठीक है। और अगर आप अपने पर्सन से बात करते हो तो आपके पर्सन करंट में आपको बहुत ही ज़्यादा ईगोइस्टिक वाली एनर्जीज दे रहे हैं, आपको बिल्कुल भी भाव नहीं देते, ठीक है। आपको जैसे कि कह रहे हैं करंट में, करंट में आप इस रिश्ते को बैलेंस करना चाहते हो, आपको लगता है कि ये पर्सन सब कुछ भूल भाल कर आपके पास लौट आए, लेकिन ये पर्सन जैसे मैंने बोला आपको सिर्फ और सिर्फ गाली गलौज कर रहा है, गाली गलौज, मारपीट, ये सब कुछ आपके रिश्ते में करंट में चल रहा है। अगर आप इस रिश्ते में करंट में अपनी तरफ से एफर्ट्स लगा रहे हो तो आपको बहुत तकलीफ हो रही है, जैसे कि ज़िंदगी बर्बाद हो चुकी है इस पर्सन की वजह से आपकी, आप इस तरह से सोच रहे हो। पर्सन आपके लिए फिर भी लगता है कि ये रिश्ता, ये रिश्ता बैलेंस हो जाए, ये पर्सन आपके लिए एफर्ट्स लगाए, भले मुझे तकलीफ हो रही है, लेकिन अगर ये आते हैं वापस तो आप इनको ईजिली स्वीकार करोगे। आपकी इस तरह से एनर्जीज है, आप बहुत ज़्यादा, आपका दिल कहता है कि ये पर्सन लौटेगा ज़रूर, लेकिन बस ये जब तक कि आपसे दूर है ना, आप जी नहीं पा रहे हो, आपकी ऐसी एनर्जीज बन रही है, ठीक है। और आपके पर्सन के अंदर करंट में कुछ ज़्यादा ही ईगो बढ़ चुका है, जिस वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो, ठीक है। हो सकता है कि आपके पर्सन जिस भी थर्ड पार्टी में गए हैं, हो सकता है कि आपसे वो ब्यूटीफुल है, या तो अगर आप अगर आप लड़का हो तो आपसे ज़्यादा हैंडसम है, <clears throat> अगर आप लड़के, अगर आप लड़का हो तो ये पर, अगर आप लड़का हो तो जैसे कि ये जो भी, अगर आप, अगर आप लड़का हो तो वो पर्सन जो कि फाइनेंशियली ज़्यादा स्ट्रांग है, आपसे ज़्यादा हैंडसम है, कुछ तो अच्छा है आपसे, जिस वजह से ये पर्सन वहाँ पे जाने के लिए मजबूर हो गए। और आपको जिस बात की वजह से जेलसी भी हो रही है, तकलीफ भी हो रही है कि मुझे नहीं लगता था कि मेरा पर्सन इस बात की वजह से मुझे छोड़ेगा, आपको इस तरह से फील हो रहा है, ठीक है। गाइड करो यूनिवर्स, इनके partner की current feelings क्या है मेरे व्यूअर्स के लिए, इनके partner करंट में मेरे व्यूअर्स के लिए क्या फील कर रहे हैं। ऑफ वैंड्स हंड्रेड परसेंट इस पर्सन का तो माइंडसेट क्लियर है, ठीक है। ये आपके पास ज़रूर लौटेंगे, ये सोच समझ कर आपके पास लौटेंगे, लेकिन करंट में ये आपको इसी तरह से एनर्जीज देंगे, ठीक है। इनको बहुत ज़्यादा पछतावा हो रहा है कि इस पर्सन ने आपको आपको ठुकरा कर किसी और को चूज किया है, लेकिन आपको बोलकर नहीं बताएंगे, ये सोच रहे कि आपको कब बताएंगे, ठीक है। लेकिन इतना तो है कि थर्ड पार्टी में अगर ये पर्सन गए हैं तो थर्ड पार्टी को छोड़ने के लिए करंट में रेडी नहीं होने वाले, ठीक है। इनका इस वक्त भी दिल कर रहा है कि अभी के अभी आकर ये आपको क्लियर सब कुछ बता दे कि भले मेरी शादी हो रही है, भले मैं किसी और को अपना रहा हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं तुझे भूल गया हूँ, मैं तेरे पास ज़रूर लौटूंगा, मैं तुझे फिर से अपनाऊंगा, बस तू थोड़े टाइम के लिए चुप बैठ। या आपको इस वक्त ऐसा बोलना चाहते हैं लेकिन बोल नहीं रहे। अगर ऐसा ही कुछ भी बोलेंगे तो आप इस पर्सन से जैसे कि लड़ पड़ोगे कि तुझे ज़रूरत ही क्या है, अगर तू मुझसे इतना प्यार करता है, तू मुझे छोड़कर जा ही क्यों रहा है। आप इस तरह से कहोगे, आप इनको रोकने की कोशिश करोगे, आप इनको जहाँ पर भी जा रहे, मतलब कि आप ऐसे सोचो अगर इस पर्सन का शादी सिर्फ तय हुआ है तो हो सकता है कि आप इस पर्सन की शादी में प्रॉब्लम क्रिएट करो। आप इस पर्सन को जो कि मतलब होता है ना दुनिया के सामने सबके सामने जाकर बोल देना कि ये मेरा प्यार, ये मैं इससे, हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, हम दोनों शादी करना चाहते हैं, इनका नाम खराब करने की कोशिश करना, आप ऐसा कुछ करोगे, ऐसा इनको लग रहा है, ठीक है। और अगर ये पर्सन शादीशुदा भी है ना, फिर भी इनको ऐसा ही डर लग रहा है कि आप ऐसा कुछ करने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, जिस वजह से ये पर्सन आपको थोड़े टाइम के लिए डिस्टेंस दे रहे हैं, ठीक है। इन्होंने सोच कर रखा है कि इनको आपसे बात करनी ज़रूर है और ये आपको ऑफर भी करेंगे, ठीक है, ये इस रिश्ते को बैलेंस भी करेंगे। बस टेम्परेंस है तो डिवाइन टाइमिंग का इंतज़ार आपको करना पड़ेगा, और जो कि आपको भी पता है, ठीक है, आपको भी पता है कि ये रिश्ता स्टार्ट ज़रूर होगा, जजमेंट है यहाँ पे, आपके साथ जस्टिस ज़रूर होगा, लेकिन कब होगा ये आपको पता नहीं है, और आपके पर्सन को भी जो कि इस रिश्ते को बैलेंस करना है, लेकिन कब करूँगा ये पता नहीं है। आप दोनों को ही करंट में डिवाइन टाइमिंग का इंतज़ार करना पड़ेगा, जब तक कि सही टाइम नहीं आता इस रिश्ते में स्टार्ट नहीं होगा। ऐसी एनर्जीज आप दोनों को ही करंट में फील हो रही है, ठीक है। अब हम देखते हैं इस रिश्ते में डिवाइन टाइमिंग कब तक आ सकता है। गाइड करिए यूनिवर्स, इस रिश्ते में डिवाइन टाइमिंग कब तक आ सकता है, इन दोनों को कब तक इंतज़ार करना पड़ेगा, इन दोनों को कब तक इंतज़ार करना पड़ सकता है, इन दोनों को कब तक इंतज़ार करना पड़ेगा। आ, कम, कम से कम छः हफ्तों से ज़्यादा छः महीने का टाइम लगेगा, ठीक है। कुछ लोगों के लिए एक साल भी लग सकता है। थर्ड पार्टी बहुत स्ट्रांग है जो जल्दी रिमूव नहीं होने वाली है, ठीक है। गाइड करिए यूनिवर्स, मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए ऐसी एनर्जीज में, मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए, मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए। यस, आपको जो कि, यस, आपको अपने, आ, आपको अपनी ज़िंदगी में बिजी रहना है, आपको अपने काम पर फोकस रहना है, और जो कि रिग्रेट मत करो, पछतावा मत फील करो कि इस पर्सन ने मेरे साथ ये किया वो किया, मैंने गलत पर्सन से प्यार कर लिया, ये मत सोचो। आप सिर्फ, आप सिर्फ भगवान पे भरोसा रहकर अपने काम पर फोकस रहो, ऐसे अकेले नहीं रहना आपको, ठीक है। अकेलेपन से बाहर निकलो, अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड्स के साथ टाइम स्पेंड करो, सेलिब्रेशंस करो, पार्टीज़ को अटेंड करो, ठीक है। घर से बाहर निकलो, मूवीज़ वूवीज़ देखो, ठीक है। बस आपको खुश रहने की कोशिश करनी है, आप एक बार, आ, बस आपको खुश रहने की करंट में कोशिश करनी है इस पर्सन के बिना। जितनी जल्दी आप इस पर्सन के बिना खुश रहने की आदत डालोगे उतनी जल्दी आपके पर्सन आपके पास लौटेंगे, ठीक है। गाइड करो यूनिवर्स, ये जो भी एनर्जीज आई है, ऐसी एनर्जीज में इस वक्त मेरे व्यूअर्स के partner इनसे क्या कहना चाहेंगे, इस वक्त मेरे व्यूअर्स के partner इनसे क्या कहना चाहेंगे, इस वक्त मेरे व्यूअर्स के partner इनसे क्या कहना चाहेंगे। वो आपको कह रहे हैं कि ये बहुत जल्दी आपके इस रिश्ते की नेगेटिव एनर्जीज को ख़त्म करेंगे, सब कुछ सही करेंगे, आपसे शादी करेंगे, आपको अपनाएंगे, क्योंकि इनकी फीलिंग्स सिर्फ आपके लिए है। ये आपके लिए लॉयल फीलिंग्स रखते हैं, true feelings से सच्चा प्यार ये पर्सन सिर्फ आपसे करते हैं। और करंट एनर्जीज में अगर इस पर्सन ने आपको नेगेटिव एनर्जीज देकर रखी है तो जिसका मेन रीज़न ही यही है कि ये पर्सन आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ये आपको यूनिवर्स से मांग रहे हैं दुआओं में, ठीक है। और इनको इस बात पे यकीन है कि इनकी दुआ बहुत जल्दी कबूल होने वाली है। इस तरह से आपको इस वक्त बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर ये आपको नेगेटिव एनर्जीज करंट में दे रहे हैं तो उसको इग्नोर करो और सेल्फ लव करना स्टार्ट करो, ठीक है। तो यस, यही है रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट है वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी, कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।